तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे और इस चैनल को सब्सक्राइब और फालो कर दे मध्य प्रदेश में मानसून ब्रेक 23 राज्यों में बारिस की संभावना केंद्रिय मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर ने कहा प्याज निर्याद पर लगे 40 फिसदी सुल्क से परेशान ना हो किसान यूपी के हर दोय में बार का कहर 10 दिन से मविशों के साथ घरों में कैद होकर रह गए हैं लोग नुहिंसा को लेकर सीम खटर पर बरसे किसान नेता राकेश टिकेत बोले वे भाई चारा तोड़ने की बात करेंगे हम जोडने की अगले महीने हर दूसरे दिन रहेगी बैंकों की छुट्टी यूपी कॉंग्रेस सध्यक्षे अजैराय बोले मेटी के लोगों को आ रही राहूल गांधी की याद मुजफर नगर मामले में योगी सरकार का बड़ा एक्शन रद्धोगी स्कूल की मानेता हर्याना में राकेश तिकेत का बड़ा बयान कहा MSP कानून लागू नहीं हुआ तो फिर होगा किस्तान आंदोलन CM गहलोत बोले 500 रुपिये में गैस लेंडर देने वाला राजिश्थान एक मात राज्ये महंगाई का बोज हुआ कम मध्य प्रदेश में लाडली बहनों को रक्षा बंधन का गिफ्ट देंगे CM सी उराज योजना की रासी बढ़ाने का कर सकते है एलान नुह में फिर निकाली जाएगी आतरा हिंदू संगठन के एलान के बाद इंटरनेट बैन धारा 144 लागू बिजेपी नेता सहनवाज हुसेन बोले बिहार की सभी 40 सीटे एंडिये की जोली में जाएगी ग्यानवापी मस्जिद विवाद से जुड़ी बड़ी खबर इलाबाध हाई कोट की सिंगल बेच फिर करेगी सुनवाई जी टोएंटी को लेकर राजधानी दिल्ली में चपे चपे पर होगी पुलीस विदेसी महमानों के लिए 400 टुरीज्म पुलीस दिल्ली भर में रहेंगे तैनात हमारे विश्वास विकास की हमाए अब चांद पर पहुँची जेपी नड़ा ने चंद्रियान थरी की तारिफ करते हुए कही यह बात इंडिया की बैठक से पहले बोले कॉंग्रिस निता राशिद अलवी कहा राहुल गांधी 2024 के बाद पी-म बनेंगी हिंदू महासभा के अध्यक्ष स्वामी चक्रपानी बोले चांद को हिंदू राश्ट घोसित करें वहाँ बनाएंगे मंदिर यूपी में रक्षा बंधन पर भहनों के लिए दो दिन फ्री बस सेवा 14 जिलों में मिलेगी सुईधा जार्खन में तेजी से पैर पसार रहा डेंगू अब तक 356 लोग आ चुके हैं चपेट में मध्य प्रदेश में 450 रुपे में रसोई गैस लेंडर सीम ने किया बड़ा एलान रक्षा बंधन से पहले दिया खास तोफा मन की बात में बोले पियमोदी कहा दुनिया ने देखी चंद्रियान की सफलता अब G20 पर नजर दुनिया में फिर होगा हाकार भारत ने बेन किया बासमती चावल का एक्सपोर्ट पंजाब के राजिपाल ने सीमान को दी राश्टपती सासन की धमकी आज तेलंगाना के दोरे पर ग्रिह मत्री अमित्सा खमम में किसानों को करेंगे संबोधित पियमोदी बोले कोविट के दोरान भारत ने दुनिया की जान बचाई कन्हिया कुमार का बीजेपी पर बड़ा हमला कहा धर्म के नाम पर आपके बच्चों को दंगाई बनाया जा रहा है जमू बंद के एक दिन बाद युआ राजपूर्ट सभा के 26 नेताओं को किया गया रिहा कटवा जेल में थे बंद कॉंग्रेश नेता अमरिंदर सिंग बोले पंजाब में राष्ट पती सासन लगाने की धमकी देना सही नहीं आज फिर बढ़े पेट्रोल डिजल के दाम बिहार समेत कई राज़ों में 110 रुपे लीटर पहुचा पेट्रोल का रेट रक्षा बंधन से पहले महंगाई का जटका चांदी 32 रुपे हुई महंगी जी ट्वेंटी की बैठा की तैयारियों का जाजा लेने पैदाल निकले दिल्ली के लजी वीके सक्सेना मध्य प्रदेश में कॉंग्रेश ने जारी किया वचन पत्रे चुनाओं से पहले कमलनाथ ने किये 11 बड़े वादे बिजली बिल और किसानों का कर्जमाफ का भी ऐलान सीम सी राज का राखी गिफ्ट सवा करोड महिलाओं के खाते में डाले 250 रुपे भारत आएंगे सीमा के पती गुलाम बोले मेरे बच्चों को गद्दारी सिखाई देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के आये 44 नए केस देश में UCC लागू हुआ तो नहीं मानेगा मुस्लिम प्रसनल लो बोर्ड लो कमिशन को दी चेताउनी जी ट्वेंटी सम्मिलन को संबोधित करेंगे पिए मोधी दिल्ली में पच्चपन देशों के 1500 प्रतिनीधी लेंगे हिस्सा यूपी में घोसी उप्चुनाव को लेकर कॉंगरेस का बड़ा एलान सपा का समर्थन करेगी पार्टी प्याज की कीमतों पर काबू पाने के लिए सरकार ने उठाया कदम चार दिन में की 28 टन की खरीद मुंबई में फिर होगा महा जुटान 27 दलो के नेता होंगे शामिल इडिया को मिलेगा कोमल लोगो बीजेपी ने सीयम ममता बेनरजी पर किया हमला कहा बंगाल में पाकिस्तान को पसंद करने वाली सरकार तेजस्वी आदों ने केंदर पर बोला हमला कहा विकास में बिहार अवल बीजेपी राज में देश बंगला देश से भी पीछे बिजेपी की फीडबैक रिपोर्ट में दावा गहलोत पालेट के बीच नहीं खत्म हुआ जगड़ा समस्ती पूर कोर्ट परिश्टर में हुई फाइरिंग पर सुसील मोदी ने सीएम नितीस को घेरा बोले बिहार को भगवान के भरोसे छोड़ दिया महराष्ट पर पढ़ने वाली है महंगाई की मार एक सितंबर से तीन रुपे बढ़ जाएंगे दूद के दाम पचास सिक्षकों को मिलेगा राष्टी सिक्षक वोड राष्ट पती मुर्मू 5 सितंबर को करेगी सम्मानित दिली एंसियार में फिर बढ़ेगी तपी 49 दिग्री के पार पहुँचेगा पारा अगले साथ दिन तक बारिश नहीं अशो गहलोत का बड़ा दावा कहा दोहजार चोबिस में कॉंग्रेस की ओर से पीम पत का चेहरा होंगे राहुल गांधी अनुराग ठाकूर का बड़ा हमला कहा कॉंग्रेस के लिए परिवार फश्ट हमारे लिए नेशन वेग्यानिक फश्ट जी टोएंटी सम्मेलन को लेकर 160 उडाने रदे 1000 रक्षा करेंगे महमानों की सुरक्षा मलीका अर्धुन खरगे ने केसी आर पर बिजेपी से मिलने का लगाया आरोब भाश्ट पर बोली लोग अंधे हैं क्या महुआ मोहित्रा का पीए मोधी पर हमला कहा बिजेपी 2024 में इसरो को बनाएगी केमपेंट टूल विपक्षी एक जुटता की कोशिस को जटका आम आदमी पाटी ने किया बिहार विधान सभाच नाव लड़ने का एलान भीएचपी का बड़ा एलान कहा परमीशन मिले या ना मिले नू में निकल कर रहेगी यात्रा सरकारी बैंकों के प्रमुखों का बढ़ जाएगा कारेकार रिटायर्मेंट की उम्र बढ़ाने पर हो रहा विचार सर्वे में चोकाने वाला खुलासा केवल दो फिसदी सिनियर सिटीजन के पास है हेल्थ इन्सोरेंट्स गरीबों के लिए काम कर रही सरकार B20 समीट में बोले पियमोदी कहा भारत में होगा सबसे बढ़ा मिडल क्लास सितंबर के पहले सप्ता में लोंच होगा आडितिये L1 मिशन इसरो प्रमुख बोले दो दिन के भीतर होगा तारीक का एलान महराष्ट के सीम एकनाथ सिंदे का वादा अगले धाय साल में मुंबई की सरके गढ़ों से होगी मुक्त यूपी के उन्नों में खत्रे के निशान से 21 सेंटीमीटर उपर बहरही गंगा पलायन को मजबूर हुए लोग हैदराबाद में बोले खरगे कहा अमित सा रिपोर्ट कार्ड मांगे तो कहिए की इस रोग कॉंगरिस ने बनाया जारखन के सीम हैमन सुरेन पर भड़के बाबू लाल मरांडी बोले मेरी आवाज नहीं दबेगी एक एक पैसे का हिसाब होगा उत्राखन दोरे पर पहुँचे बिजेपी राष्टे अध्यक्ष जेपी नडड़ा लोग सभा चुनाओ को लेकर होगी अहम चर्चा सीम एकनाद सिंदे का दावा कहा देवेंदर फटनविस को जेल भेजना चाहती थी एमबीए सरकार लगाये थे जूठे आरोप एक सितंबर से आम जनता को फिर लग सकता है महंगाई का जटका पेट्रोल डीजल एलपीजी समेथ बढ़ सकते हैं सबजीयों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीजियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए